हेलो एबरिवन और विल्कम चू अउनली आइस करेंगे तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल अउनली आइस नतिंग इल्स को जरूर से जोइन कीजिए तो बिना देरी किये हुए चली शुरुआत करते हैं इस लेक्चर की इस सेशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल एरिडिटी अनॉमली आउटलूक इंडेक्स के बारे में हैं इस इंडेक्स को रिलीज किया है जुलाई 2022 के लिए ये कहता है कि इंडिया में 85% जो डिस्ट्रिक्ट हैं वो एरिट कंडिशन फेस कर रहे हैं मतलब कि सूखे क सिती पानी की कमी इस इंडेक्स को तयार करदा है IMD इंडिया मेटलोजिकल डिपार्टमेंट पर ये है कि हम ये देखें कि एग्री कल्चलर ड्रॉट की कंडिशन क्या है कहीं पर अगर कोई ऐसा सूखा है जिसका प्रभाव एग्री कल्चलर पे नहीं है तो ये उसे संग्य क्या जाएगा by this index by this our index anomaly का मतलब ये है कि normal value जो है वह water shortage को signify करती है इसको इस तरीके से तयार किया गया है index को कि अगर इसमें negative value आती है इसका मतलब ये है कि moisture surplus में है और पॉजिटिव value आती है तो moisture की कमी है stress है सुखे इसमें इसमें बन सकती है इंडेक्स को weekly या हर दो हफते के period में compute किया जाता है और देखा जाता है normal aridity के period से कि कितना जो aridity का situation है वो जादा या फिर कम है यहाँ पर जो parameter से इस्थेमाल किये जाते हैं वो हैं दो पहला है actual evapotranspiration और दूसरा है calculated potential evapotranspiration evapotranspiration क्या होता है जब evaporation और transpiration को add कर दिया जाए evaporation में क्या होता है कि जो surface पे पानी होता है वो evaporate होता रहता है water droplet में convert होता है because of the heat और उसके बाद वो atmosphere में चला जाता है that is evaporation transpiration में क्या होता है जैसे plants हैं पौधे हैं या फिर crops हैं वो photosynthesis करते हैं तो अपना stomata खोलते हैं in that process उनके पास जो moisture होता है वो भी atmosphere में release हो जाता है that is called transpiration तो दोनों में ही atmosphere में moisture जाता है तो इसे collectively evapotranspiration कहा जाता है तो एक तो हो गया actual evapotranspiration मतलब कितना evaporation हुआ by the general process and by the plants और the crops तो वो हो गया actual और calculated potential evapotranspiration का मतलब क्या है कि कितनी maximum capacity है वहाँ पर evapotranspiration की तो कितनी capacity है that is potential और कितना हुआ that is actual यही दोनों का मतलब हुआ significance इस index की यह है कि इसमें हम agriculture में drought के impact को evaluate कर पाएंगे किसी भी ऐसी area में जहां पे defined wet या dry seasons होते हैं और वो climate regime में आते हैं winter और summer में जो cropping season है वहाँ पर भी इस method का इस्सेमाल करके assessment किया जा सकेगा findings क्या रही यह बताय गया है कि 85% districts है इंडिया में वो arid condition phase कर रहे हैं जिसमें 196 district severe degree of dryness phase कर रहे हैं जिसमें 65 तो अकेले उत्तर प्रदेस में हैं जो की highest number है districts का second number पे बिहार है जहां पे 33 district ऐसे हैं जो severe degree of dryness phase कर रहे हैं जहां पे rainfall भी 45% deficit में है अब आगे IMD की बात करते हैं इसे establish किया गया 1875 में यह work करता है ministry of earth sciences के तहत जिमेंदारी है metological observations की weather की जानकारी देने की और seismology को study करने की next article डाइ अमोनियम phosphate के बारे में हैं आत्म निर्भर भारत initiative के एक हिस्से के रोप में सरकार ने यह फैसला किया है कि वो fertilizer companies को support करेंगे जो produce कर रहे हैं डाइ अमोनियम phosphate ताकि इनकी supply बढ़ती रहे डाइ अमोनियम phosphate NH4-2HPO4 यह दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जने वाला phosphorus fertilizer है काफी prefer किया जाता है इसे इसलिए भी prefer किया जाता है because अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो ना केवल जो plants हैं उनको phosphorus मिल जाता है क्योंकि इस fertilizer में 18% nitrogen भी होता है यह जो combination है यह लगभग यह जो phosphorus है basically die ammonium phosphate यह 18 essential plants के लिए उनके nutrient के लिए जरूरी होता है तो बहुत ही common fertilizer है जो इस्तेमाल करते हैं जो DAP है die ammonium phosphate इसे आप short में dab बोल सकते हो यह ammonia और phosphoric acid को react करवाकर fertilizer plant में controlled condition में तयार किया जाता है तो यह phosphorus और nitrogen दोनों का एक अच्छा source बन जाता है plants के लिए इसके कई सारे इस्तिमाल होते हैं एक तो यह highly soluble है तो soil इसे बहुत आसानी से grab कर लेती है और अपनी needs को पूरा कर लेती है दूसरा यह है कि इसको इस्तिमाल करते वक्त हमें seedling damage पर ध्यान रखना होता है आपने जस्ट बीज बिखे रहे हैं या फिर जो बीज हैं seeds हैं वो just germinate ही हो रहे हैं वहाँ पर अगर आप यह phosphate डाल देंगे तो फिर उनको नुक्सान हो जाएगा तो आपको इस तरीके से इसका इस्तिमाल करना होगा कि जो नए बीज है या फिर germinating seeds हैं उन पर यह ना पड़े जो तो आग बुच जाती है और दूसरा आग जब बुच जाती है तो उसके बाद जो वहाँ पर plants वगएरा होते हैं वो destroy हो जाते हैं तो यह die ammonium phosphate जो land है उसको एक newton दे देता है तो आसानी से वहाँ पर again जो vegetation है वो आ जाता है जो dap है industrial process में भी इसका इसका इस्तिमाल करते है metal की finishing में तो काफी multiple use किये जाते हैं die ammonium phosphate के हम आगे बढ़ते और बात करते हैं खायाम satellites की खायाम satellite नाम तो आपको उर्दू जैसा मिल रहा हो गए तो यह असल में आपको लग सकते है क्या इस तो ने launch करी है क्या नहीं यह launch करी है रश्या ने और यह satellite है असल में किस देश की है यह कहां कि थे इरान के थे और इनके नाम के remote sensing satellite खायाम तो खायाम किया remote sensing satellite which is being launched by Soyuz, Soyuz एक satellite carrier है जो कि किसका है रश्या अगा तो remote sensing satellite का क्या फाइदा होगा उन्हें data मिलेगा help मिलेगी अपने areas को ठीक से कीटर करने के लिए इसमें high imaging accuracy है और earth के surface को यह मदद करेगा उनको पॉर्डस को भी monitor करने में agriculture productivity बढ़ाने में water resource natural disasters को control करने में और इसको guide करेगा जो ground station है वो इरान में होगा यानि रश्या ने इसको launch कर दिया मांकी इरान उसको फिर manage करेगा जो इंडिया पहले करता था रश्या के साथ अभी इरान ने ऐसा किया तो खयाम किसकी satellite है किस ने launch किया अगर आपको इस रोमा दे दे तो आप confused नहीं हो ना इरान की satellite को इंडिया ने launch नहीं इंडिया में हो रहा है कौन कर रहा है तो International Dairy Federation और क्या करेगा यह जो इंडिस्ट्री के leaders है जो stakeholders है उनके बीच में knowledge sharing की बाद हो या फिर कैसे और ज़रा safe और sustainable dating practices को बढ़ावा दिया जाए लाइवलिहोड और nutrition इस वार्स का थीम है इंडिया रैंक वन इन मिल्क प्रडक्शन 23% अफ ग्लोबल मिल्क प्रडक्शन इंडिया में ही होता है उत्रप्रदेश इस था हाइस्ट milk producing state इन इंडिया उसके बाद रायस्थान आंधरा गुजरात और पंजाब आते हैं यह होगा इसकी बात और इंडिया में दूद को लेकर जो बाते हुई थी उसमें सबसे इंपॉर्टन आता है operation flood कहा हुआ था आनंद village काफी famous है क्या हुआ था आनंद में कौन सी company है अमूल किसने शुरू किया था क्या relevance नहीं यह सब बात इंपॉर्टन के इंडिया में दूर्ट की कमी पहले हुआ करती तो operation flood के बाद इंडिया ने अपने village level पे cooperative societies के थूरू काफी काम किया और उस काम करते है निकला इंडिया is a leading world milk producer हाला कि इंडिया अभी तक एक major milk exporting country नहीं है क् इंडिया की requirement खुदी बहुत सारी domestic है एक billion लोग है और इंडिया is a very much milk dependent country तो धेजर इंडिया कोशिश कर रहे है कि और जाना production बढ़ा है क्योंकि इंडिया में जो cow की जो breed है उनमें भी दिक्कते आ रहे हैं और उनकी बिमारिया बढ़ रहे हैं इंडिया में milch cows का system हो गलत और एक समस्याई देश भर में बनी हुए इसको लीकर काफी कदम उठाने की जरूरूरत है फिर बाद आती है बॉमॉल्स कोस्ट डिजीज की देखिए बॉमॉल कोस्ट डिजीज मतलब यह होता है विलियम बॉमॉल नामके वेक्ती थे इन्होंने एक थियोरी इजाद की थी आपको और जादा पैसे मिलें क्योंकि आपकी पास स्किल जादा है तो जैसी जैसी आपकी स्किल या आपकी productivity बढ़ती है वैसे वैसे आपकी wages बढ़ते है यानि जितने पैसे आपको मिलते है उतने जादा बढ़ते जाते है लेकिन इस चीज में देखा गया विलियम कभी कभी ऐसा होथा कि competition इतना जादा होता है market में डिमांड इतना होती है कि skill develop हुए भी new skill उतनी-इतनी है आपको तना ही आथा जितना पहले आता लेकिन आपको पैसे जादा है क्योंकि इतनी जादा लोग है इतनी लोगों को सेवाएं चाहिए आपकी रीशेंटली देखा गया है कि वेज राइस की जाती है बिना productivity के, productivity नहीं बढ़ी लेकिन कीमते बढ़ गए इसका सबसे बड़ा example जो देखा गया था वो देखा गया था health industry में health industry में hospitality और health की बात अगर हम करें primarily जो health का सेक्टर है, hospitals है, doctors है, nurses है उनकी productivity नहीं बढ़ पाई, mbbs किया, doctor बन गया और उसके बाद वो मौका ही नहीं में बढ़ाने का लेकिन उनकी जो wages है बढ़ गए, hospital जो उनके खर्चे बढ़ गए उनका जो wage है वो बढ़ता जा रहा है उतना जारा demand आपसे करेंगे सब कुछका, लेकिन उनके services नहीं बढ़ाई या productivity नहीं बढ़ाई, क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि इतने सारे लोग है इतनी जारा demand है कि भाई, एक आदमी एक limit में कुछ ही काम कर सकता है तो नहीं कर पाएगा, तो किसी एक को प्रेफर करेगा दूसरे के बदले में, किसको प्रेफर करेगा, जारा पैसा देगा तो वो देखा गिया, बाउमल कॉस्ट डिजीज अभी लागू हो रही है, हेल्थ इंडस्ट्री में, जहां पर बहुत जारा demand है जिस वज़े से बिना स्किल के development हुए, बिना wages करती है, तो आपको समझना है, वट इस बाउमल डिजीज, बाउमल कॉस्ट डिजीज जो है, कोई कोई कोरोना या ऐसा कुछ बिमारी नहीं है, बिमारी ये एक तरीका है, ये ठियोरी है, जो कहती है, बिना productivity के बढ़े, बिना skill के बढ़े, जब wages बढ़ जाते हैं किसी के, क्यों बढ़ते हैं बहीं, क्योंकि डिमार्ड इतनी जारा होती है, जिसे इंडिया में सवाग 100 करोल लोग है, 1.35 billion people है, डॉक्टर्स बहुत कम है, तो डॉक्टर्स की skill और hospital का the level of productivity बढ़े बिना भी hospital के bills बढ़ जाएंगे, उ जो increase कर सकते हो, technology के थुरू, AI के थुरू, let's say, अगर डॉक्टर्स एक समय बहुत लोगों को देखता है, या आप technology के थुरू कुछ चीज़ें automate कर दें, तो फिर requirement ही नहीं रहा जाएंगे, तो उसकी demand अपने आप कम हो जाएगे, तो फिर wages कम हो जाएंगे, तो higher wages कभी-कभ बहुत नुकसान भी करते हैं कि laborers कम होते हैं इस वज़े से, तो यह अलग-अलग industries की कहान ही है, मैंने आपको example देके समझा है, health industry का, आर्टिकल बात करता है, Palestine-Israel conflict के बारे में, Israel-Palestine के बीच में लगातर conflict बना हुआ था, जिसमें की कई हिंसा हुई, जहां कहा जा रहा थ अंके लोगों की जान को खतरा था, इसके बदले में इस जवाबी करवाई को हने करना पड़ा, हमें यह जानना पड़ेगा कि क्या कहानी है, असल में इस रीजिन के, आपने बहुत बार यह न्यूज में भी पढ़ा होगा, देखे, इसराइल है, यहां पर इधर Gaza Strip है, जह बाते क्लियर हो गए, एक राज एक शहर है यहां पर, उस शहर का नाम है जिरुसलम, जो बहुत ही महतुपूर्ण है, for Muslims, Christians as well as for Jews, तो Jewish population के लिए भी important है, और Muslim Christian population के लिए भी important है, जिरुसलम, जो prominent बात है, जो पहले बात है की गई थी, उसके तर यह था कि Palestine जो स्टेट बने जिरुसलम शहर बनेगा, तो वो इसराइल की राजधानी होगी, जो इसराइल-Palestine conflict का solution कहते है, two state solution, two state solution मतलब, दो राज बनेगे, एक Palestine और एक Israel, दोनों ही capital claim करते है, जिरुसलम को, क्योंकि बहुत important है, अभी presently scenario यह था, कि इसराइल की राजधानी, तल अवीव थी, और West Bank, यानि Palestine की मानते थे रमाला, हाली में, इसराइल में West, जिरुसलम को अपने राजधानी डिकलर किया था, डॉनल्ल्ड रम के टाइम में, जिन्होंने मान भी लिया था, कि हाँ, West जिरुसलम अब जो है, वो इसराइल की राजधानी है, यह एक बहुत बला मुद्दा था, जिसको लेकर जो उनके अलगलग गृप्स वस्तितों में विवाद पैदा हो गया था, यहाँ जो चीज़े आपको याद होनी चाहिए, पता होनी चाहिए, वो यह है, कि दो चीज़े हैं, एक है फता, और एक हमास, हमास एक militant organization है, जो गाजा में operate करती है, और फता वो political party है जो कि West Bank को rule करती है, West Bank कहां पर है, यह आपकी West Bank River का भी नाम है, उसके पास है, और यह आपका Dead Sea यहाँ पर हो गया है, तो हमास इदर गाजा स्टिप पर है, और एक जादा terrorist ही है, militant organization की तरह इसको देखा जाता है, काफी attack चलते रहते हैं, इस्राइल के साथ, और वो अलग कॉर्णर पर, वेस्टन साइड में, इस्टन साइड में, क्या है West Bank, और उपर जो आप देख रहे हैं, इस्राइल के वो है, गोलन हाइट्स, जो सिरिया के पास है, नीचे है आपका, इस्राइल, यहाँ गाजा और यहाँ पर यह इलाका, तो तीन पाटी हैं, हमास, फता और इस्राइल, पता लग गया आपको, विवाद अभी जिस ग्रूप को लेके हुआ था, वो था Palestinian Islamic Jihad, जिससे थ्रेट आ रहा था इस्राइल को, तो इसके बाद UN में एक Security Meeting के बाद की गई, और वो होने वाली है, लेकिन में मुद्दा क्या है, वो है जिरुसलम को लेकर, तो East और West दूर जिरुसलम का पार्ट है, अगर आप देखें, तो पहले इनिशली क्या हुआ था, ये हिस्सा, जो Western जिरुसलम था, वो इस्राइल के पास था, लेकिन जो Eastern जिरुसलम था, वो इस्राइल के पास नहीं था, वो पहले Occupy कर रखा था, किसने, तो Jordan ने, और बाद मे Six Day की वार हुई, पहले एक Arab Israel वार हो था, 1948 में, उसके बाद 1967 में एक Six Day वार हुई था, 1967 के Six Day वार में, इस्राइल ने ये जो, बाकी का हिस्सा था जिरुसलम का, वो भी कबजा कर लिया था, और वो almost उनकी occupation के अंदर ही है, जहां पर major important sites हैं, तो दोनों ही देश कबज, ऐसा Senai Peninsula भी कबजा कर लिया था, इस्राइल ने 64 के टाइम में, तो नीचे उपर और बाकी के इला के सब पर कबजा कर लिया था, इस्राइल ने, जो बाद में, अजिप के साथ हैं, अबने संबन जब नॉर्मलाइज किये, तो कम से कम ये हो गया कि, जो Senai Peninsula है, वो उने एक तरह स इस conflict के कहानी, डीटेल में आप इसके बारे में वीडियो हमारे चैनल पर भी देख सकते हैं, एक बड़ा मुद्धा ही है, जिसके बीटेल वीडियो भी उप्लब्द है, एडिटोल में भी आप डिसकस, इसके बारे में इसके बारे में, तो आगे बढ़ते हैं, और अगल आ नीचे की तरफ आई है, तो ये तो जो पिछले महीने की हिसाब से, उसके मुकाबले में एक गिरावर देखी गई है, तो पहली बात आपको ये पता होना चीए, कि जो food press index है, वो कौन सी body लाती है, तो UN की FAO जो organization है, वो ये index लाती है, 1996 से शुरू हुआ था, जिसमें global food presses को उपर गए थे आसमान के गरफ, ऐसा क्यों हुआ था, क्योंकि युक्रेन रश्या विवाद के बाद, युक्रेन और रश्या दोनों ही major supplier थे किस चीज़ के, commodities के, specifically wheat, गेहों का प्रमुख supplier में से एक था यूरप ने, यूक्रेन, यूक्रेन का wheat supply रुख गया था, रश्या का बढ़ गई थी, तो जो commodities थी हमें, जो भी major चीज़े हैं, रश्या या यूक्रेन जैसी countries हैं, जो major food producing countries हैं, इनके विवाद की वज़े से, जो commodities ने के दाम बहुत जारा बढ़ गए थे, अब धिधी तरे वो stabilize हो रहा है, supply chain दोबर activate हो गया है, तो खाने के दाम जो अचानक बहुत तेजी से भागे थे, अब थोड़े से कम हो रहे है, इसके लिए विवाद हमने देखा, लगातार चीन को लेकर विवाद बना हुआ है, अभी Taiwan का विवाद बना हुआ है, इस वज़े से एक डर की स्थिती है, इस वज़े से, मार्च के आसपास हमने देखा था, कि ज देखा गया है, चीजने थोड़ी स्ट्रिवलाइज हुई है, इसकी वज़े से, जो हमारे लिए काम की बात यह है, कि क्यों ये हाई प्राइस हमें देखने को मिले, एक तो ओईल के प्राइस बढ़ गए थे, ओईल के प्राइस बढ़ने से खाने भी क्या फरक पड़ेगा, क्योंकि अगर कोई इंपोर्ट कर रहा है खाना तो वो शिफ पर आएगा न, शिफ पर तो ओल लगेगा, तो ओल प्राइस ओविसली विल लीड तो इंक्रीजिन प्राइस इन प्राइस इन प्राइस प्राइस अगर बढ़ेंगी तो उनके लिए बाद में दिक्कत हो थे अपने, खुद के लिए सफिशेंटली पहले स्टोर करना स्टार्ट कर दिया था, जिस वैसे और फूट प्राइस बढ़ेंगी थी, ऐसा ही बाकी देशों नहीं धी किया था, इसकी वजह से हम देख रहे हैं कि अचानक एक रिकॉर्ड ग्रोथ हुई थी, जिसके बाद अब चीजें स्टेबलाइज हुई है, तो एक रिकॉर्ड डिक्लाइं भी देखा गया है, यह वजह है कि हमें फूट प्रैस इंडेक्स ऐसा बदलता दिख रहा है, इसके बाद एक और जो आर्टिकल न्यूज में है, वो है 10 नई रामसार साइट्स इंडिया से जोड़ी ग अब देखेंगे लगातार कई जोड़ी गहीं जैसे, गल्फ अफ मन्नार मेरिन बाइसफर रिजर्व, वेंबनूर वेटलेंड कॉंप्लेक्स, वेलोड बर्ड सेंचुरी, यह सारी चीजों को जोड़ा गया है, और इसके अलावा जो और नाम है वो है, वेथांगल बर्ड स सेंचुरी और सतकोशिया गौर्ज जो ओड़ी सामे है, दो, तीन नाम और जो है, वो है नंदालेक, नंदालेक की खास बात है कि गोगा की पहली यह एक रामसार साइट है, फिर करनाटिका की रंगना थिटू बर्ड सेंचुरी को जोड़ा गया है, और एक MP से भी जोड़ी की गई है, सिरपूर वैटलेंड, जो की इन दौर में है, तो मीजरली जो इसमें सबसे प्रॉमेनेंट आपको याद रखना चाहिए, कि गोगा की पहली रामसार साइट का नाम क्या था, वो था नंदालेक, करनाटिका में जो बर्ड संचुरी है, जो लाजस्ट बर्ड संच के बाद है, किस रिवर के पास मिलेगी, तो महानदी के पास है, ठीक है, उदय मर्थन दपूरम बर्ड संचुरी, जो है, ये किसलिए फेमस है, तो यहाँ पर आपको ग्लॉस्पी, बेस, ग्रे हनॉल, और उरेशन स्पून बिल देखने को मिलता है, तो जो इंपॉर्टन ल स्पूरीन बाइसफेर रिजर्व, तो दस नई रामसार साइट्स एड़ हुए है, अब लिसको अपने अपडेट करें, और इसको भी याद करने की कोशुश करें, थाकि बहतर तरीके साब इसको रिवाइस कर पाए, तो मिल लाड़ों से मैक्सिम इसमे एड़ हुए है, जो देखा जा था, जो वेटलेंड है, लगातर वो खराब होते जा रहे हैं, द्यू टू पॉलूशन, द्यू नेगलेक्ट, वो वेटलेंड से वेस्टलेंड बनते जा रहे थे, तो दुनिया के इंपोर्टन वेटलेंड को बचाने के लिए ये एक ट्रीटी की गई थी, रामस जासे किन की क्या स्थिती है, और वो कैसे काम कर रहे हैं, ये बात हो गई, रामसर कन्वेंशन की, जिसमें 10 नई रामसर कन्वेंशन साइट को एड किया गया, फ्रॉम इंडिया, अगला आर्टिकल बात करता है, SSLV के बारे में, जो हमने कल्वीज के बारे में जाना था, कि ये जो लांच वहीकल था, इसको अपने साथ जो दो सेटलाइट ये लेकर गये थे, इनको अंतरिक्ष में प्लेस करना चोगे नहीं कर पाए, तो पहली बात कि SSLV पे क्यों फोकस कर ये गवर्मेंट, क्यों इस रोने कदम बढ़ाया, हमने ये पहले भी बढ़ा था, कल भी बढ़ा था, कि competition बहुत जादा है, और एक multi billion dollar industry है, जो खड़ी हो रही है, small satellite launch वहीकल के आस-पास, छोटे-छोटे restaurants हैं, telecom companies हैं, universities हैं, business groups हैं, इनको खुद के satellites चाहिए for observation, for data, for mapping, etc, etc, तो वहां कभी भी किसी को requirement हो, तो normally क्या होता था, इस रो किस satellite launch वहीकल पे फोकस कर थ तो GSLV, PSLV बड़ी launch वहीकल थी, जिनको लेके जाने में, और plan करने में time चाहिए, investment चाहिए, तो अगर कोई छोटी company आई, 10 company आगए, बही हमें एक launch करना है, दो company आई, पैसा लेके हमें launch करना है, तो ऐसा इस रो को करने में बड़ी दिक्कत हो सकती, तो इसलिए उन्हें एक छोटा small scale का अबना satellite launch vehicle established किया, जो बहुत कम समय में, 72 hours से लेके, एक हफते के अंदर ये बना कर भेज सकते हैं, अभी जो दो satellites भेजेगे, इनमें कुछ snag आ गया, जिसकी वज़े से काम नहीं कर पाया, जो भेजे गए, उनको प्लेस करना था, circular orbit में, जो इस तरह का orbit हो लेकिन वो गलती से elliptical orbit में प्लेस हो गए थे, जो तो satellite ये साथ लेके गई थी, उनका नाम क्या था, ये OS 2 और आजादी सैट, आजादी सैट जैसे हमें पढ़ा था कि बच्चों ने बनाया था, उनके ये एक अंतरिक्ष में जाके, जो हमारे national anthem है, वो भी बज़ता इसके लेकिन ये जो failure हुआ है, इसकी वज़े से आगे की जो bookings है, इसको थोड़ा प्रभाव पढ़ सकता है, लेकिन अब भी ये जा रही है, तो देखिए, जो ऐसा selby का mean काम होगा, कि lower earth orbit, जो LEO orbit होता है, उस orbit में जितनी requirement है, उसको जल्दी और कम cost efficient तरीके से place किया जा सकी, ता जाकसा, ESA, अब वहाँ पर इंडियन देख रहे हैं, जैसे SpaceX आ गई या Blue Origins आ गई या Boeing आ गई तो उससे compete करने के लिए एक कदम उठाया गया है, जिसको हम देख रहे है, इसके लिए इनका NACL की भी शुरुआत की है, अंत्रिक्स जो इनका commercial wing है, इस रो का, ये सारी चीज ये सफल नहीं हो पा है, जिन्हें place करना था, circular orbit में जो इस तरह कहा होता है, और ये elliptical orbit होता है, तो एक गल्टी के बज़े से circular में जाने के बज़े, जो elliptical orbit है उसमें place करके आ गया, ऐसा नहीं कि वो विस्वोर्ट हो गया था, बल्कि उस आटने लेके गया पर जिस orbit में प्लेस नहीं कर पाया, तो इसको ठीक किया जा रहा है, मतलब अगली जो ब्लांच होगा तो इसमें ये चीज ठीक हो जाएगी, ऐसी उमीद की जा रही है, तो वो दो mission फेल हो गए इस रोके, ये बात हो गए इस, हमारा next article इंडियन virtual herbarium के बारे में है, बहुत सारे plants होते है फ्लोरा होता है, उनका में पास data base हो तो बहुत आसानी हो जाएगी, उनके बारे में research करने को लेकर, तो इंडियन virtual herbarium तयार किया गया है, ये एक database है, एक online database है, जिसे Botanical Survey of India ने तयार किया है, इसमें बहुत सारे plants का पूरा data तयार किया गया है, Minister of Environment, Forest and Climate Change के ambit में ही से prepare कि इसमें जो vispices हैं, उनका scientific name, collection locality, collection data, collector का नाम, barcode number ये सब दिया गया रहता है, इसे आप statewide भी search कर सकते हो, तो इसे जो researchers हैं उनके बहुत मदद मिल जाएगी, और वो आसानी से कुछ explore करना चाहते हैं, तो कर पाएंगे, हमरा next article Great Barrier Reef के बारे में है, Australian Institute of Marine Sciences की एक report के according, पे रहा है, उसे record किया गया है नदन और central part of Australia के Great Barrier Reef में, देखे ये Australia है, और Australia की eastern coast पे एकदम एक reef का structure आपको मिलेगा, जो की बहुत ही लंबा है, और उनके coastal region से फैलता हुआ जाता है, that is Great Barrier Reef, ये दुनिया का सबसे largest और longest coral reef माना जाता है, जो Australia में located है, 1981 में इसे ये द 400 types के coral, 1500 species, fishes की, और 400 जो mollusks है, यानि कि जो seep वगएरा होती है, वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है, coral reef क्या होता है, ये invertible reds होते हैं, ये प्रिकार के बहुत ही छोटे marine जीव होते हैं, जो अकशेरुकी होता है, जिनमें रीड की हड़ी नहीं पाए जाती, इन largest living structure तयार करते हैं, प्लैनेट पे, coral reef के form में, जहाँ पे corals होते हैं, ठीक है, coral reef एक underwater ecosystem है, जो reef building corals के वज़े से तयार होता है, होता क्या है कि उनके पास एक skeleton होता है, एक structure होता है, जो calcium carbonate का बना होता है, उसके भीतर ही corals रहते हैं, जब coral मर जाता है, तो ये जो calcium carbonate का structure है जाता है, और वहाँ पर वो एक layer तयार कर लेगा, उसके उपर और corals जो हैं, वो मरेंगे, तो calcium carbonate वो इकठा होता होता चला जाएगा, तो ऐसी structure calcium carbonate का तयार हो जाता है, ठीक है, तो ये coral reef बन जाता है, अब जो corals की colonies हैं, वो इकठा रहती हैं, तो ये reef बहुत time to time develop होता र animals हैं, वो अपना खाना खुद नहीं बना पाते हैं, तो वो जगे देते हैं algae को, algae उनके उपर आता है, और वो sunlight में खाना बनाता है, और उसी खाने को इस्तेमाल करते हैं, ये corals, तो उनके बीच में एक symbiotic relationship होती है, algae उनको रहने के लिए base देता है, corals algae को रहने के लिए base देते हैं, और जो algae है, वो खाना बनाता है, जिसका इस्तेमाल corals करते हैं, तो इस तरीके से अगर धिमे-धिमे कोई situation change हो गई, जैसे समंदर का पानी गंदा हो गया, temperature बढ़ गया, तो algies मरने लग जाते हैं, algies खतम हो जाते हैं, तो जब algies खतम हो जाते हैं, तो जो corals का color होता है, बहुत ही vibrant color के होते हैं algies, तो इसी वज़े से corals colorful देखते हैं, जब algies हट जाते हैं, तो जो color है white हो जाता है, तो इसी coral bleaching कहा जाता है, काफी लंबे समय से mass bleaching record की जा रही है, और ये 2022 में हाल फेलहाल में bleaching देखी गई, जहां पर algies खतम हो गया, और corals white color में convert हो इंपोर्टेंस corals का क्या होता है, ये sea floor का cable 1% cover करते हैं, लेकिन marine biodiversity का 25% cover करते हैं, और पूरी दुनिया की economy में 2.7 trillion contribute करते हैं, बारत में 4 locations पे आपको मिलेंगे corals, गुआ के कोश्ट पे, केला कोश्ट पे, पाक बे, गल्फ अफ कच, गल्फ अफ मननार, लक्षिदीप question 2014 का है, बहुत ही आसान सा प्रश्ण है, पूछा गया था, coral reef कहां नहीं पाये जाएंगे, अंडवान निकोबार अमत कहां पाये जाएंगे, अंडवान निकोबार आइलेंड, गल्फ अफ कच, गल्फ अफ मननार और सुन्दरवन, coolers के बारे में अगर आपको पता हो, तो coolers वहीं survive कर पाते हैं, जहाँ temperature 27 degree Celsius, 23 degree Celsius के बीच में हो, moderate temperature हो, पानी साफ हो, ताकि संदेज जा सकें, और जो algae's हैं वो खाना बना सकें, हमें पता है, सुन्दरवन में गंगा और ब्रहपुत्रा का डेल्टा है, तो वहाँ तो और नेक्स आर्डिकल, operation यात्री सुरक्षा के बारे में है, railway protection force ने अभी हाली में पैन इंडिया लेवल पे एक operation चलाया है, that is operation यात्री सुरक्षा, नाम से समझ में आ रहा है, क्या होगा, passengers को secure करने के लिए चलाया गया होगा, किसने चलाया है, यह important है, RPF का initiative है यह, passengers की security क ensure किया जाएगा, इसमें कई सारी चीज़े की जाएंगी, जैसे जिगे जिगे पे CCTV surveillance किया जाए, escorting की जाए train की, surveillance activity को पढ़ाया जाए, और जो police presence है, उसे increase किया जाए stations पे, ताकि security बनी रहे है, ऐसा नहीं कि यह एक मातर initiative है, जो RPF ने launch किया है, इसके पहले RPF ने और भी बहुत सारी initiatives launch कर रखे हैं, जैसे mission G1 रक्षा, कई बार लोग accidentally train के track पे आ जाते हैं, जिससे accident में उनकी जान चली जाती है, अभी तक इस G1 रक्षा mission के तहत 1650 लोगों को बचाया गया है, जब वो गलती से train के track पे चले गए, तो RPF के जवानों ने उन्हें अपनी जान पर खेल कर बचा लिया, मेरी सहली initiative कई बार जो women होती है, ladies होती है, girls होती है, वो अकेले travel करती है, एक जिगए से दूसरी जिगए, और वो unsafe feel करती है, during this journey, तो इसके लिए मेरी सहली initiative लाया गया, इसमें जो women RPF officials हैं, उनको deploy कर दिया जाता है train में, बुजा के उनसे बात करती है उनको बताती हैं कि कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम यहीं पे हैं, आपको कोई भी need हो, आप call करो, हम train में ही हम आपके पास मदद के लिए आ जाएंगे, ताकि वो confident feel करें, और safe feel करें travel के दरान, इसमें वो महिलाएं जो अकेले travel कर रही हैं, या वो जो vulnerable है crime को लेकर उन्हे focus की में रखा जाता है, operation अमानत, कई बार लोग train में travel करने के दरान, अपना सामान भूल जाते हैं, उसमें कई बार कीमती चीज़े होती हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि उन्होंने उन चीज़ों को खो दिया है, लेकिन ऐसा नहीं होता, operation अमानत के तहत, RPF उन्हें secure करके करने के दरान किसी को कोई problem है, तो call कर सकता है, operation number plate, कई बार railway promise में कुछ लोग अपनी जो वहिकेल है वो पाक कर देते है, mismanagement होता है, उसके लिए operation number plate लाया गया, और operation thrust, illegal तरीके से, unauthorized तरीके से, package drinking water को railway promise में बेचा जाता था, उसे रोकने के लिए लाया गया, operation thrust, फिर अ और रश्या निक दूसरी के पर आरोप लगा है कि इन्होंने इस nuclear plant के उपर shelling करे, नि बम गिरा है, nuclear plant पर आप बम गिराएंगे, तो क्या हो सकता है, दुरगटना आपको पता ही है, तो ये आरोप जोरो पर लग रहे है, तो हमें पता होना चाहिए कि ये कहां पर है nuclear plant, और ये दुनिया के टॉप 10 जो बड़े nuclear plants उनमें से एक है, तो इसके उपर बहुत जारा खत्रा मन रहा रहा है कि अगर कुछ भी होता है दिक्कत आती है, कहा जारा युक्रीन ये कह रहा है कि रश्या ने इसके पर बंबारी की ताकि वहां के electricity कट हो जाए, और रश्या कह युक्रीन ने खुदी से सकिया है, तो इन दोनों के बीच में चल रहा है, इंपोर्टन चीज ये है कि यहीं पर चर्णोबिल भी है, जो बंद हो चुक है, चर्णोबिल फेमस जहां पर nuclear accident हुआ था, और वो युक्रीन में ही है, तो युक्रीन रश्या का जो युद्ध है अब ये तक खिची रहा है, तो ये उससे रिलेटिर न्यूस थी है, अगला आटिकल बात करता है, अंगोल कैटल ब्रीड के बारे में, अंगोल असल में एक गाय की एक ब्रीड है, जिसे इंडियन जो काव ब्रीड से कहते हैं, बॉस इंडिका, तो बॉस इंडिका की फेमस ब्रीड है, अंगोले, अंगोले की खास बात है कि बहुत जादा ये एक मिल्च एनिमल है, जो कि जब ड्राउट सेनेरियो होता है, तब भी बहुत अच्छे से जारा दूद देती है, जब सुखा कुछ आ जाता है, या फिर इनमें और जो विदेशी ब्रीड होती है, जिने लेकि उनको आपको गर्मी में कूलर देना पड़ता है, अच्छे से साफ सफाई करनी पड़ती है, जो उनको अनाज दिया जाता है खाने के लिए, जो उनका खाना होता है, वो विशेश तौर पे कुछ चीज़ें ही खाती है, सब कुछ नहीं खाती है, जो इंडिन काउज ह कि यह एक ब्रीड है, जो प्रकासम डिस्ट्रिक्ट है, वहां का है, अंगोल, और यह बहुत जाना जाता है दुनिया मर में, क्योंकि इनके दुद में काफी जादा A2, मिल जिसे कहते हैं, जब खेडने जाता है, अभी 160 लिटर है, काफी जादा अच्छ दूद की वराइट काउ डिजीज, या फिर अभी न्यूज में बहुत जादा रहे है, एक लंपी स्किन डिजीज, डिजॉर्डर चला है, जहां गायों के जो शरीर पे गोल-गोल से लंप्स बन जाते हैं, चकते, और इसकी वज़े से उप गाये जो हैं वो बिमार पर जाते हैं, और उनकी मिल तफ ब्रीड मानी जाती है, इनके दूद में एटू बहुत मात्रा में मिलता है, और काफी ही प्रॉमिनिट अगला आर्टिकल है कार्णेलियल बीड्स के बारे में, आपने देखा हो कुछ लोग हाथों में कुछ पत्थरों की एक तरह से मालाय पहनते हैं, या जिसे कह सकते हैं कि ब्रेसले टाइप होता है, पत्थरों का, और कहते हैं काफी शान्ती प्रवाइड करते हैं पत्थर, स्टौन शरैप से कुछ होते हैं, तो ऐसे बीड्स कुछ नए के कार्णेलल बीड्स, 74 कि गिलारी क्लस्टर से, किलारी क्लस्टर कहां पर है, तमिल नाडू में है, यहाँ पर कार्णिलील बीट्स मिले हैं, historically, रोम की जो अम्पायर थी, रोमन शहरों में, कार्णिलील बीट्स को बहुत सारा पवित्र माना जाता था, इवन एजिप्ट में भी, तो जो ममीज को जब दफनाया जाता था, उनके साथ बीट्स लगाया जाता था, ताकि वो अगले दुनिया में उनको मदद करेंगे, इंडिया में भी माना जाता है कि कई ग्रहों की शांती के लिए इसको अलग लगता है कि बीट्स के स्टमाल के रहा है, तो हमने पढ़ा है, हड़पण स्टाइम में भी बीट्स वो यूज करते थे, तो अभी जो एक्सकेविशन हुआ है, एक बरियल साइट है, कुन्थागाई बरियल साइट, तो कहां पर है कुन्थागाई बरियल साइट, तो तमिल नाडू में है, तमिल नाडू के किलाडी क्लस्टर में है ये बरियल साइट, जहां पर क्या मिला है कार्नियल बीट्स मिलें अर्लियर कहा ज़ादा था केवल इंडिया और मैसर पोटामिया में ही कार्नियल बीट्स हुआ करते थे मेजरली इंडिया में अगर बीट्स देखें तो वो वेस्टन इंडिया में होते हैं साउथ में नहीं होते हैं तो साउथ मे इंडिया और मैसर पॉटामिया से ही आते थे, मैसर पॉटामिया आज का इराक जिसे हम कहते हैं, यह कार्णियल बीड्स के बारे में कहां पर excavation हुआ है, तो यह excavation हुआ तमिलनाडू में जगह का नाम कौन से है, किलाडी, क्लस्टर में जगह का नाम है, कौतागाई बरियल सा के लिए, तो एक टैलकम पाउडर बहुत फेमस है, specifically कंपनी का नाम है, जौनसन अन जौनसन, चाइल्ड केर में जानीवानी कंपनी है, रिसेंटली इन्होंने अपना टैलकम पाउडर इसको डिसकंटिन्यू किया है, जो ग्लोबल इन्होंने इसको डिसकंटिन्यू किया, ख Silicate यह ऐसा chemical formula है और chemical name जिसे हम कह सकते है normally और बुद्ध के साथ कि कहा जाता है cancer cause कर सकता है क्या ये chemical खुद से cancer cause करता है तो अभी तक इसकी पुष्टी नहीं हुए cancer causing है इसके साथ जब खनन होता है इसका उसके आस पास जो deposit से हमें मिलता है asbestos का deposit भी साथ साथ मिलता है और asbestos बहुत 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 cancer causing एक माना जाता है impact asbestos का हो सकता है तो इसी वजह से FDA ने भी ऐसा कहा था कि इससे cancer हो सकता है और अब इन्होंने भी अपने सारे products को discontinue कर दिया जितने टैलकम पाउडर इनके थे world over तो क्या था और कहां कहां use होता है तो जो यह hydrous magnesium silicate है इसका इस्तमाल powder में, lipsticks में, eyeshadows में, foundations में और make-up के जितना items होते हैं वहां use किया जाता है तो क्योंकि जहां इसका deposit हो यहां asbestos भी होता है तो इसलिए cancer-causing हो सकता है यह तो इसलिए कई chemicals जो use के जाते हैं make-up kits में या body products में उनमें ऐसा खत्रा होता और Johnson & Johnson जो major company है specifically baby care में है तो वहां और ज़्यादा घारतक हो सकता है इसलिए इसको discontinue किया है क्या नाम था इसका company का calcium का formula क्या था क्यों और क्या cancer-causing के साथ है यह हमें पता चल गया आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूंगा हमारे दो programs के बारे में एक अगर आप ऐसी situation में है जहां आपको basic level से preparation करनी है आपकी concepts clear नहीं है आप जहाते हैं एक जगह है आपको पूरा one-pointed solution मिल जापकी preparation का with prelims, mains, interview, test series everything covered inside तो वह हमारा प्रारम का program जो online offline दोनों उपलब्द है जहां आपको specifically target oriented पढ़ाई कराई जाती है classroom programs है online centers भी है जो आपको videos भी मिलते है उसमें weekly test, doubt clearing sessions everything is included in this तो आप चाहें तो हमारे course join कर सकते हैं और अगर आप इस थिति में जहां आपको लग रहा है कि नहीं आपने basic preparation कर रखे, you are done with the basics, आपको problem यह कि बगला item देना है और clarity नहीं है किस-किस level तक तयार किया जाए, कैसे manage किया जाए, motivated रखा जाए, schedule क्या हो, test कितने दिये जाए, तो आपके लिए हमारा MIP any marks improvement program है, जो focus करता है, आपको schedule दिया जाएगा, हफते भर आप उसकी answer writing की practice करेंगे, topics पढ़ेंगे और weekend पर उसका test होगा, अगर आप कहीं फसते हैं या आपको कोई दिक्कत आते हैं, तो mentorship आपको provide की जाएगी, आप mentor से बात कर सकते हैं, समझ सकते हैं क्या दिक्कत हैं, और प्रोग्राम से इसके बारे में detail में हमारे phone number या आप आप website पे जाकर details ले सकते हैं, आगे बढ़ते हैं और pin code के बारे में बात करते हैं, पचासवी साल की रहा थी हमारी, इस बार pin code जब introduce क्या गया उसकी 75th Independence Day के दिन ही इसके 50 साल होते हैं, और pin code की खास बात यह है, pin code की वज़े से जो आपका 6 डिजिट का code होता है, अगर आप दिलनी में तो 110067 मान लो, 110087 मान लो, ऐसे codes होते हैं, यह न्यू डेली का code है, तो pin code मतलब होता है, जिसके तुरू आप sort कर पाए, आप कहां पर है ताकि आपका चिठ्थी आप तक पहुंच पाए, बढ़ा important है इं भीखाजी वलनकर, एक बहुत बड़े संस्क्रिट के स्कॉलर थे, भीखाजी वलनकर, इन्होंने इसको इंट्रड्यूस किया था, इन्होंने basically frame up किया था, और इतनी ज़ादा जब diversity है, तो वो चिठ्थी exactly आपके घर तक क्यों पहुंच जाती है, तो pin code की वैसे पहुंच में 6 digit होता है, पहला digit दिखाता है कि आपकी region में है, north में, east में, west में, south में, दूसरा region, दूसरा जो है आपकी army, जो दूसरा है वो आपको सब region दिखाता है, कि उस east में आपके सराज्य में है, और फिर तीसरा आपको दिखाता है कौन सा district है, फिर चौथा आपका sorting district कि कौन सा पोस्ट ऑफिस आपका है जहां पर उचिट्टी जानी है ताकि एक्जेक्टली उसी लोकेशन बे पहुंच जाता है वो तो जिसे मता है मैं से वाना को बता है शिराम विकाजी वलंकर इन्होंने ही इसको इनिशेटिव को शुरू किया था जो सीर मेंबल थे पोस्ट आप लिख दो बस वह आपके घर तक पहुंच जाएगा तो इसलिए होता है कि पोस्ट ऑफिस और पिन कोर का इंट वाक इतना जड़ा स्ट्रॉंग है कि वह सौट आउट बहुर अच्छे से कर पाते हैं इसमार एफिशन इन टरम्स ऑफ डिलिवरी मिरे हिसाब से देन इव जो पोस्टल इंडिया था जो सफर कर रहा था फाइनचली उसको नहीं लीज ओफ लाइफ मिलिया क्यों क्योंकि जब e-commerce स्टार्ट हुआ तो इंडिया पोस्ट के तुरू बहुत से पहुंचाई जाती है तो पोस्टल पोस्ट को जो इंडिया पोस्ट ऑफिसस की रेलेवन और इसको मास्टरपीस का जाता है जो इन्होंने श्रीराम की प्रेज में लिखी थी और एक साइट से पढ़ो तो यह आप लौड राम के बारे में है और पीछे से पढ़ो तो यह कृष्ण को डेडिकेट हो जाती है लौड क्रिशन को तो यह रेलेवेंस है इस इन पोएट अश्रीर धान की वर्याइटी है इस और यह रेलेवेन आप आघल पानी लगा फशह होता है अगर 15 अपको हो सकता है निरीवेन वर्याइटी इसदार कमर्ण आपको आपको अउठ देती है अलाकि बाकि दान की फसलों की मुकाबलिक कम आउटपूट है, लेकिन बाड में जब पानी भर जाता है खेतों में और आदी मान के चलिए धान की खड़ी फसलें जो हो पानी में डूबी हुए तब भी ये उसको सस्टेन कर जाते हैं, नॉमली ऐसा होता है जो सस्टेन करने व तो आपको कम यीलड मिलेगी पर आपको सिक्यूर्टी तो रहेगी बाड भी आगए तो चलो कम से कम इतना यीलड तो पका रहा तो इसलिए ये बात की जाते है और खास बात इसकी क्वालिटी कभी नहीं गिरती है चल्य कितना भी पानी हो और ये बंगलदेश- बहुत जाला यूज होने लग गया है, इसके लिए ये ये केवल 25 दिन ही भाड को जहल पाती है, वरना ये 40 दिन तक भाड को जहल सकती थी, भाड को जहलना मतलब खेद में पानी भरा पड़ा है, इनके आधा एरिया जो है पानी में डूबा हुआ है, फिर भी ये बहुत अच पर जब पानी खतम होता तो तूटके फसल गिर जाती है, तभी आपको इसको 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 काट लेना होता है, लेकिन ये फसल जो नेरे गुली की है, पानी हटने के बावजूद और ज्यादा ग्रो करती है, बाड में डूबा रहेगा 40 दिन तक, उसके बाद जब पान पुठम होते हैं, जनको नहीं पाता है, अगरा सवाल, अगरा बात करता है मन्तन प्लाटफरम के बारे में, तो मन्तन प्लाटफरम है क्या? मंतन प्लैटफ़ाम असलमें ऐसा प्लैटफ़ाम है dalे कि के थो हम कोशिश करेंगा इंडिया की बड़ी प्रब्लम इस्थिधी कम एंड्या इंडिया की जुर्ली है जो रीसेर्चर है वो इंडिस्टी के साथ मैचनी यू तो इसा यहां साइन्टिफिक रिसर्च और इंडस्ट्री साथ मिलके काम कर बाएं तो ऐसा प्लैट्फार्म बनाया गया है यह किसने किसके अंतरगत काम कर रहा है नसी आईटी के अंडर एंसी आइटी क्या होती है भई नेशनल स्टॉक एक्चेंज का ही है कोलेबरेशन के अंदर काम करेगा ताकि देश को इनोवेटिव आइडिया के थू कैसे पॉब्लिक प्राइविट पार्टिसिपेशन हो अगैडमी है कैसे पार्टिसिपेट करें इंडस्ट्री के साथ जो प्रॉब्लम इसको सॉल्फ कैसे किया जाए रिसर्च के थूरू इन सब पर फोकस करेगी ताकि नॉलेज ट्रांसफर हो कोई रिसर्च किसी एरिया में काम करें वो बता सकते हैं अगर मालें जो एकॉनोमिक्स के एरिया में कुछ काम हो रहा है जिससे पता लग पाए कैसे लोगों के सिग्रेट चुड़वा काम हो रहा है उसको कैसे बड़े आयाम पे लाया जाए यह सभी काम हो सकते हैं यह कोशिश है मन्थम प्लैटफॉर्म की ठीक है 100 पसंट यह सब्सेट्री है कि इसकी एनसाइटी नेशनल सॉक इंडिया की जो कि ग्लोबल टेक्नॉलोजी एंटर्राइज है जो कि डिजिटल इनेबट सर्विसेज प्रोवाइड करती है ठीक है तो यह ऊगई इसकी बाद अगला अर्टिकल है थविस्याडिस के वारे में बार बार ऐब इसको आयार के अर्टिकल से बटर होगे सिर्ट तुिसाइडिस क्राइटा भी कहते हैं कुछ दोग क्याट कि सब्सक्राइब नह अल्रेडी एक समराज था स्रॉंग, उसके अंदर भय किस्थिती पैदा होगी, क्योंकि वो देख रहा है एक नई उभरती विशक्ति, जब भी कोई एक शक्ती है, वो देख रहे हैं नई उभरती विशक्ति, उसको लगता है कि यह उसके वर्चस्व को हिला देगी, इस क्याते हैं कि जब भी एक पावर है और दूसरी एमर्जिंग पावर खड़ी होती है, तो वो जो एक्जिस्टिंग पावर है, उसको हमेशा डर लगता है, और वो उसके जो हेजमान वाली सिच्चूशन है, हेजमान मतलब जो उसका वर्चस्व है उस इलाके में, जो वो चा काम करेगा, इसी को लेकर कोट आया था पहले बहुत पुराना जी जिन पिंग जो जायना के प्रेजिडेंट हमका कि हम सब को काम करना जाएं कि हम थूसाइडस ट्रैप के डिस्ट्रक्टिव टेंशन में ना फसे, इमर्जिंग पावर इस्ट्यबिश्व पावर डरे नहीं एक दूसरे से, मिल के साथ में काम करें, हालां कि बाते क्या कर रहे है वो सब को पता है पर थूसाइड इस्ट्रैप है ये कोई बिद्युसरिकल फिजिकल फ्यजिकल ट्रैप नहीं, फिजिक सी कोई ट्रेप नहीं, ये कोई मशली मालने की या, किसी हिरन को फंचाने का ट्रैप है असल में ये दो विश्व में जब शक्तियां बढ़ती हैं उनके बारे में एक स्थाइट व शक्ति पाफुल कंट्री जब वो देखती है एक और नहीं पावर उभर रहे हैं तो हमाशा लगता है उनके वर्चत सुख हत्रा है जिसे कहते हैं त्रैप और ये ट्रैप ले जाता है उन्हें जंग की और एक दूसरे खिलाफ हमेशा डर की और और ये एक प्रटेंशन कॉल्फिक्ट को दिखाने के लिए बताया जाता है जो अभी चाइना और युएस में हो रहा है हो सकता है बविश्य में और दादा अभी तो तैवान क लेकर आटिकल बात करता है रोशनी के बारे में रोशनी क्या है रोशनी नाम के नई रोशनी नाम के एक स्कीन भी थे पहले ये रोशनी एक रहा इनिशेटिव है ये असल में एक लैंटर्न है जिससे कि अगर आप उसमें जब नमकीन पानी डालेंगे या खारा पानी डाले तो वहाँ नमक पानी वाला आपको बस पानी मिल जाए उससे ही अपना एक लेंटन जला सकते हैं तो काफी मदद करेगा इस ओफ लिविंग क्रियेट करेगा गरीबों के लिए जिनके पास साधन नहीं है किसी एसिस्तिती में जो लोग कोस्टिल लाकों पर रहते हैं तर्टिय यह क्या है यह तो एक सेलाइन वाटर लेंटन है किसी ने डेवलब किया है तो नेशनल इंस्टूट आफ ओशन टेकनोलोजी ने डेवलब किया इसको और यह पहला सेलाइन लेंटन इंडिया का था इसका फाइद आप सूच सकते हैं कि जो समुंदरी इलाकों में उनके जाएगा यह बात होगे रोशनी की अगला आटिकल उस पर जाने से पहले दो हमारे जो प्रोग्राम है में उनके बारे में आपको बताना चाहूंगा पहला हमारा मार्क्स इंप्रोग्राम और दूसरा हमारा प्रारम प्रोग्राम अगर आप बेसिक लेवल से एजुकेशन चाहते हैं चाहते हैं कि जहां से भी यूपिस्टी की प्रोग्राम का एक बेस बनता है NCRT हो फ्रॉम रूट्स टु पिनेकल वो कवरेज मिलती है आपको हमारे प्रारम प्रोग्राम में जो कि हमारे एक फांडेशन बैच है 2023 के लिए शुरू हो चुग है ऑफ लाइन दोनो आपको एक schedule दिया जाएगा उसके हिसाब से आप Monday to Saturday, Monday to Friday पढ़ेंगे, Saturday और Sunday को आप टेस्ट देंगे, Saturday को Prelims का, Sunday को Means का टेस्ट आप देंगे और उसका Evaluation होगा और अगर आपको लगे आप कहीं अठक रहे हैं तो आपको लगातार help मिल सकती है क्योंकि आपको mentorship दी जाए इसी बात बताता हूँ, मेरी दादी की एक अकसर आदत है, कि जब भी बारिश होने लगती है तो वो एक बरतन खुले आसमान के नीचे रख देती है, उसमें पानी जब बारिश का इकठा हो जाता है, तो उसके बाद वो उसे पीती है, उन्हें ऐसा लगता है कि बारिश से जो पानी आसमान से नीचे गर रहा है, वो बहुत ही ज़्यादा सेफ है, बहुत ही ज़्यादा प्योर है, मैंने बड़ी मुश्कल से उन्हें इस बात को कन्विंस किया था, समझाया था, कि जब पहली या दूसरी बारिश होती है, तो अट्मोस्फियर में जो कैमिकल पानी नहीं पीती, जब काफी लंबे समय से बारिस हो जाती है, उसके बाद वो बारिस का पानी इकठा करके पीती है, यह उनकी बहुत पहले की आदत है, उन्हें अच्छा लगता है शायद, लेकि अभी हाल ही में, रीसेंट स्टडी में ये पाया गया, कि जो बारिस का पा है, जो पानी में मिक्स हो जाता है, और वो जमीन पर आता है, अब मैं तो इस सोच में पढ़ गया हूँ, कि मैं दादी को ये कैसे समझाओंगा, कि अब वो कोई भी गिरने वाला बारिस का पानी नहीं पी सकती, क्योंकि हर पानी में PFA है, और वो बारिस के लिए बहुत है, हमने इस कदर अपने अट्मोस्फियर को पुल्यूट कर दिया है, कि कोई भी हिस्सा, जो पहले कन्वेंशनल ही बहुत ज़दा प्योर माना जाता था, अब वो भी पुल्यूट हो चुका है, ये जो PFA, बारिस के पानी के साथ नीचे गर रहा है, according to this study, उसे कहा जाता है Forever Chemical, आप सभी रोगों के मोबाइल में कोई एक पुराना ग्रुप पड़ा होगा, Friends Forever का, जिसकी ओर अब आप निगाह उठा कर भी नहीं देखते होंगे, आपने भले ही उस ग्रुप को नजरंदाज कर दिया हो, Forever Friends वाला, लेकिन Forever Chemicals आप इन्हें नजरंदाज नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत नुकसान दे हैं, ये कुछ ऐसे सबस्टांस होते हैं, जो जहां मन में आता है, वहीं चिपक जाते हैं, कुछ लोग बड़े एक्स्ट्रोवर्ट होते हैं, सभी से आराम से घुल मिल जाते हैं, बड़े ही मिलनसार होते हैं, बिल्कुल वैसा ही है ये chemical, बड़ी आसानी से कहीं भी चिपक जाता है, चाहे वाटमोस्फियर में मॉलिकूल्स हों, छोटे-छोटे डस्ट के पार्टिकल्स हों, या फिर रेन वाटर, या फिर स्वाइल, ये बहुत ही आसानी से कहीं भी मिक्स हो जाता है, ये एक man-made chemical है, इस chemical का इस्तेमाल actually में ऐसी चीजों में किया जाता है, जिसे हम पानी, ग्रीस, या फिर ओल से बचाना चाहते हों, मतलब कोई भी ऐसा substance जो अपने आस पास देखते हैं आप, जिस पर से अगर आप पानी गिराएंगे, तो वो फिसल जाएगा, चिपकेगा नहीं, लगेगा नहीं, या ओल गिराएंगे कोई कड़ा ही हो सकती है, तवा हो सकता है, जिस पर चीजे अल चिपकता नहीं है, उसमें एक्चुली में कोटिंग की जाती है, PFA की, फर्दर, water propellant clothing, जो आप रेइन कोट पहनते हैं, उसमें भी PFA की कोटिंग होती है, ताकि पानी फिसल जाए, stain resistant fabrics, कुछ ऐसे sopha वगेरा होते हैं जिसमें पानी वगएरा गिरे तो वो फिसल जाता है स्टेंस्ट भी नहीं आते उसमें भी PFA का इस्तेमाल होता है कॉस्मेटिक्स कई सारे लड़के और लड़किया मेकप करने के शौकीन होते हैं पानी अगर चेहरे पे गिर जाएगा तो मेकप धुल जाएगा सालिय सामने आ जाएगी तो वो पानी से धुले नहीं उस पर से पानी फिसल जाए इसलिए उसमें भी फॉरिवर कैमिकल या PFA का इस्तेमाल किया जाता है फाइर फाइटिक फॉर्म्स में भी इसका इस्तेमाल करते है जो ग्रीस वाटर या ओयल का रेजिस्टेंट होता है मतलब हमने देखा कि अलोट अप प्रड़क्स सरदेयर जहां पर हम PFA का इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद या अट्मोस्फियर में जाकर हमारी बॉड़ी में इंट्री करके हमें बहुत सरा नुकसान पहुँचाता है Exactly, ये PFA कैसे वरक करता है, कैसे नुकसान पहुचाता है ये स्वाइल वाटर या एयर में पहुँच जाता है इन सभी प्रड़क्स के, प्रड़क्शन या यूज के दुराँ जो PFA है वो आसानी से breakdown नहीं होता क्योंकि एक बहुत ही complex chemical compound है जिसमें carbon, hydrogen, oxygen और fluorine मिले होते हैं इसलिए environment में बहुत लंबे समय तक ये बना रहता है धिमे धिमे ये इंसानों के या फिर animals की body में भी enter कर जाता है और फिर आते हैं इसके health risk ये किसे भी इंसान की fatality को decrease कर देता है बच्चे पैदा करने की छमता बच्चों में developmental effects आ जाते हैं वो mentally या physically अच्छे से खुद को develop नहीं कर पाते ये body hormones में भी intervene करता है और cholesterol के level को भी बढ़ा देता है जिससे cancer का खत्रा बढ़ जाता है long term low level exposure से भी इसका नुकसान हो सकता है ये हमारी body में जो antibodies का generation होता है जिससे हम कई सर्वी बिमारियों से लड़ पाते हैं vaccine सम लेते हैं तो antibodies generate होती हैं ये उन्हें भी खतम कर देता है तो मतलब जो vaccinations हैं वो ineffective हो जाते हैं after exposure of this forever chemical आप इसका नुकसान तो समझी रहे होंगे क्या करें कि हम इससे बच जाएं इसको पानी में से निकालने के कई सारे तरीके तो हैं लेकिन वो बहुत ज़्यादा expensive है rain water से से निकालने के लिए हमें filtration system का इस्तेमाल करना होगा जिसमें activated carbon लगा हो लेकिन ये बहुत ही महगी प्रक्रिया है तो हम क्या करें करना हमें यही होगा कि हम ऐसे substance का कम इस्तेमाल करें जिनमें इस forever chemical का इस्तेमाल हो रहा है यही एक तरीका बसता है क्योंकि हम इतना सारा पानी purify तो नहीं कर पाएंगे further question है 2013 के prelims का पूछा गया है कि इनमें से कौन सा ऐसा pollutant है जो drinking water में पाया जाता है भरत के कई सारे हिस्तों में अकसर में लोग trick समझते हैं कि ऐसे questions में all correct होता है तो all correct यहाँ पे नहीं है answer है C13N5 यानि की sobital or and formaldehyde यह नहीं पाया जाता arsenic fluoride और uranium आपको मिलेगा हमारा जो next article है वो hunger stones के बारे में है climate change बहुत तीजी से हो रहा है इसके बीच में बड़ी debate चलती है कि इसे कौन cause कर रहा है developing countries कहती है कि developed countries cause कर रही है developed countries यानि European countries कहेंगी कि यह सारा pollution India, China और बाकी की जो developing countries हैं वो कर रहे हैं लेकिन समझने वाली बात यह है न कि climate change को इससे फरक पढ़ता नहीं है कि किसकी वज़े से हो रहा है क्योंकि जब अपना प्रभाव डालेगा तो सब के उपर डालेगा and similarly, Europe में worst drought देखा जा रहा है जो लगभग 500 सालों के बाद इस level का drought है नदिया सूख रही है, reservoir वाइस सूख रहे है water table नीचे जा रहा है और इसकी वज़े से hunger stones दिखने लग गए है और यह hunger stones सोचल मीडिया पे viral भी हो रहे है क्या हैं यह hunger stones जिनने hunger stand, German language में कहा जाता है यह common ideological markers हैं center Europe की कई सरी नदियों में आपको पाये जाएंगे यह कोई एक पत्थर नहीं है बहुत सारे पत्थर हैं जो नदियों में लगभग 500 सालों से डूबे हुए हैं ऐसा कहते हैं कि 500 साल पहले इसी level का severe drought आया हुआ था तो नदियों का पानी जब सूख गया और बहुत लंबे समय के बाद लगभग 500 साल के बाद यह वापिस से दिख रहे हैं 500 साल पहले जब यह दिखे थे तो उसमें यूरोप में आया था massive famine और food shortage हो गया था लोग भूख के कारण मर रहे थे and that is the reason कि नहीं नाम दिया गया था hunger stone यह hunger stone एक बार फिर से दिख रहे हैं इनके उपर बहुत साइज जिगों पर बहुत सारे text लिखे गए हैं यह इस बात को दिखाता है कि अब आपका food availability का level भी affect होना वाला है इन पर engrave करके काव करके लिखा गया है जैसे जो एल्ब रिवर है वहाँ पर चेक रिपब्लिक में एक जो राइटिंग है that is when do miss cyst than when इसका मतलब यह है कि अगर आप इसे देख रहे हैं तो आपको रोना चाहिए इसका मतलब यह है कि अब आपके स्थती खराब होने वाली है food shortage होने वाला है और लोग भूग से परिशान होंगे जैसा कि 500 साल पहले हुआ था यह हंगर स्टोन किसी एक नदी में नहीं बलकि कई सारी नदियों में और कई सारे देशों में है तो यूरोप एक मैसिव ड्रॉट फीस कर रहा है दूसरी और रश्या यूक्रेइन वार की वज़े से food shortage है don't know what is going to happen in the world उमीद करते हैं यह situation जल्दी ही revive हो जाएंगी हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पूरोज हेल्मेट के बारे में है आपने कई बार ऐसा महसूस किया होगा अगर आप कोई bike ride करते हो स्कूटी ride करते हो तो वहाँ पर अगर आप जैसे सर्दियों के मौसम में डैली में भी खुब सरा fog हो जाता है डैली के एक स्टार्टप ने एक ऐसा helmet डवलप किया है जो यह problem solve कर सकता है उसको नाम दिया गया है पूरोज यह two wheeler riders के लिए बहुत अच्छी बात होगी क्योंकि अब वो clean air breathe कर सकते हैं पहुसाए लोग हैं जिनको बहुत ज़दा ride करना पड़ता है जॉब का nature ऐसा हो सकता है, marketing का काम हो सकता है, कोई और काम हो सकता है जिसमें आपको लंबा travel करना होता हो या पूरा दिन आपको bike ride करनी पड़ती हो पूरोज एक anti-pollution helmet है जो two wheeler riders को clean air breathe करने मदद करेगा Silos Technolabs ने इसको develop किया है और उन्हें मदद मिली है DST यानि के Department of Science and Tech की समझे, feature यह है कि इसके पीछे एक system develop किया गया है जो particular matters को block कर सकता है और बाहर से clean air पहुँचाएगा biker के पास अब आपको ऐसा लग रहा होगा कि हवा तो सामने से आएगी गर कोई bike ride करेगा तो अब हवा जब सामने से आएगी और इसका system इन्होंने यह helmet में पीछे लगा रखा है तो इससे मदद क्या मिलेगी, like how will it work, समझे यह helmet है न, यहाँ पर देखिए एक अलग से यह पुरा system अटाच कर दिया गया है इसको आपको charge करना पड़ेगा, इसमें USB device लगी आप charge कर लो जब आप write करने जा रहे हो तो helmet का यह जो button है इसको press करो और यहाँ पर एक fan लगा हुआ है, यह जो fan है न, वो यहाँ से हवा को enter करवाएगा helmet में और यहाँ पर जो device लगी है, वो उस हवा को pure करेगी, clean कर देगी और इसके बाद एक vent के मार्धिम से, यह इसके उपर ही हिससे से होते हुए यहाँ पर glass के बाहर, यहाँ पर यहाँ पर यह हवा release होगी, जहाँ से वाईकर सांस लेता है मतलब हवा, in general तो आपको सामने है, आते हुए मिलती है, बट आपके इस helmet में जो हवा है वो पीछे से आएगी, और वो clean हवा होगी, और यहाँ पर एक vent भी लगा दिया गया है, ब्लॉक कर दिया गया है ताकि यहाँ से जो हवा है, वो अंदर जाए न, proper availability रहेगी भीतर हवा की, और वो साफ हवा होगी, जिसमें आप सांस ले रहे होगी तो कितना बड़े हैं, system developed किया है न, that is called innovation, Bluetooth enabled app है, जिसमें आपको यह पता तर जाएगा, कि आपको अपने vent को कब clean करना है, क्योंकि लगातार वो pollution को रोकेगा, तो गंदा भी हो जाएगा, तो tweeler riders के लिए मदद मिल जाएगी, इसमें जो particular matter है, या vehicular emission है, वो दोनों से करते रहे हैं, और Ola और Uber एक independent companies हैं, जो आपको vehicular services देती हैं, आप एक application के Ola या Uber के कोई भी vehicular मंगा सकते हो, वो आप तक आ जाएंगी, और उनको आप use कर सकते हो, लेकिन ये पहली बार ऐसा है, कि कोई state government इस प्रकार की service आपको provide करवाने वाली है, तो ये थोड़ा अलग ये country का first online taxi service है, जिसे किसी state government की दोरा own किया गया है, किसने own किया है, ये केरला government की दोरा own किया जा रहा है, motor workers welfare board जो है, वो इसे labor department जो है, उसके edges में सही तरीके से manage करेंगे, अब देखे कई बार क्या होता है, हम सभी को देखे ना सुनने में बुरा लगता है, सभी को बुर जाना है, फिर आप बताओगे कि यहां जाना है, फिर बोलेंगे नहीं मुझे वहां तो नहीं जाना, आप बोलोगे कि मुझे east में जाना है, तो कहेंगे मैं तो west में जा रहा हूँ, चलना है तो चलो, नहीं तो मच चलो, इसमें आपको fair अच्छा मिलेगा, safe और decent service मिल दूसरा, कि आपको कोई search pricing नहीं face करनी पड़ेगी, search pricing क्या होती है, आप लोग exam देने एकसर जाते हो, कोई नो कोई exam देने जाते हो, जो आप exam देने जाते हो, तो जब center से बच्चे निकलते हैं, तो कितनी भीड हो जाती है, और जो ले जाने वाले लोग होते हैं, जो services दे बढ़ा देंगे, आपके पास एक option रहेगा, आप यहाँ पर booking करोगे, तो फिर आपका price नहीं बढ़ेगा, कोई festival का दिन है, तो वहाँ पर price बढ़ा देते हैं, यह सारी problem यहाँ पर नहीं होगी, आप आराम से जो normal price है, उसमें केरला सवारी इस्तेमाल कर पाऊगे, security related features है, आप online service, यह women, children, senior season के लिए अच्छा है, police clearance certificate जरूरी होगा, जो भी drivers इसको join करेंगे, और उनको proper training दी जाएगी, एक panic button भी होगा, अगर कोई accident होता है, कोई और problem है, तो आप panic button application में दबा दीजिए, जो आपको मदद है, वो मिल जाएगी, अगला article, national cancer grid के बारे में, अब स पूशिश करता है कि cancer care के लिए collaboration बनाई जाए, जिससे की digital technology का इस्तमाल करके हम, cancer care across India पहला पाए, तो जो national cancer grid है, 2012 में बनाया है, government of India ने, through department of atomic energy, and with support of Tata Memorial Center, इसका काम किया है, जितने cancer centers, इनके network बनाया जाए, institutions का, research centers का, patient groups का, charitable institutions का, ताकि एक uniform standard बन से के patient care का, कि भाई, cancer क patient अगर हैदराबाद में लट से, किसी गाओं में है, किसी जारकंड या, उड़ी सके, तो उनको at least अगर कुछ cancer hospital में पता हो कि SOP, standard of procedures क्या है, at least यतना उतों maintain करना है, क्या uniform standard है, कैसे training और education प्रवाइड करनी है, oncology मतलब cancer related treatment की बात यां हो रहे है, collaborative basis पर transactional clinical research कैसे किया जा और grid बनाते हैं, जैसे grid का काम क्या होता है, supply और जो requirement है, वो पूरी करना, एक जो लोग सीख पाए, यही कोशिचे नाशनल cancer grid की, विश्नुगड प्रजक्ट जो की world bank ने बोला है, कि एक विवरास्पद जो level पर पहुँच चुका है, यानि एक यह project है, विश्नुगड प्रजक्ट जो कहां पर है, किस नदी पर, तो धौल गंगा river पर है, जो कि चमौली में होतराकंड में, यहां पर यह project कर रहा है, Supreme Court ने कर रहा है, कि वो एक independent panel भेजेगा, क्योंकि उनको प्ल धौली गंगा river के उपर बनाए गया है, चमौली टेस्टिक में, कहां पर है, उत्राकंड में, किस ने बनाया है, तो टहरी हैट्रोपावर डेवल्पेंट कोपरेशन, THDC ने, जो कि state-owned enterprises है, 2011 से almost चल रहा है, 2023 में सका projection complete होने वाला है, पर यहां के लोगों कैसी शिकायत है, क यहां के मंदिर और इलाकों में काफी खत्रा है, पानी भी कम हो जाएगा यह डैम बनने के बाद, तो कौन सा प्रोजेक्ट है, विश्नुकर प्रोजेक्ट कहां, चमौली में, किस river के उपर, दौली गंगा के उपर, यह चीज़ें आप समझ गए, इस topics, अब World Bank इसके उपर localized to globalize, exporting at scale and deepening the ecosystem are vital to higher domestic value addition, अब इतना लंबा नाम तो नहीं आएगा, पर globalize to localize नाम की, अगर report की बात की जाए, तो कहां से आया है, तो वो ICRIER, यानि Indian Council of Research on International Economic Relations ने निर्गत किया है, तो क्या यह government body है, तो no, it's not a government body, it's a policy oriented think tank, economy think tank, जिसका काम है, जो policy making है, उसमें knowledge बढ़ा हो, यह प्रमुक रूप से पांच एरियाज पर रिसर्च करते हैं, growth employment, micro economics, digital economy, startups, innovation, climate change, urbanization, sustainability, trade investment और external relations, तो यह इनके प्रमुक एरियाज है, इनकी यह report है, विच इस globalize to localize, कि इसने इशू करी, Indian Council of Research on International Economic Relations, is it a government body, no, it's a think tank, a policy think tank, यह industry bodies, जो है, mobile और electric industry के, इनकी जो प्रमु stakeholders है, चया brand donors हो गए, या technology providers हो गए, retail chain operators हो गए, इन सबका एक, समू है, जो मिलके काम करता है, ICI, Indian Council for Research on International Economic Relations, तो यह इनके vision को आगे ले जाता है, ताकि एक platform है, जहां पर याकर, आपसमान मिल पाए, और देख पाए कि कैसे हम, जो भी काम हो रहा है, उस पर बढ़ोतरी ले ठीक है, अगल आर्टिकल बात करता है, zombie ice के बारे में, recently देखा गया, Greenland का, कि एक बड़ी ice sheet, वो पिखलेगी, जिससे global sea level 10 inch तक बढ़ सकता है, अपने आप, अब देखिए, एक study कह रही है, generally UPSC studies को अतनी मानिता नहीं थी, कि officially UN की study नहीं है, लेकिन zombie ice क्या होती, ये news में रहा तो हमें पता होना जीए, कुछ normally जो icebergs होते हैं, ice shelf होते हैं, Greenland की बात कर लें, या फिर आप, हिमालिया के भी glaciers की बात कर लें, तो glaciers हमेशा जुड़े रहते हैं एक प्रमुक सोर्स से, जहां उनको पानी, या फिर जो cooling होती रहती है, जो water source हो से वो intact रहता है, zombie ice, य तरह से बनी रहती थी, वो नहीं रह पा रही है, क्यों भाई, उनका क्यां से वो system है, जैसे glacier का टुकटा टूटके अलग हो गया, तो यहां normally जो glacier का sustain होता था, तो तब ही उपाएगा जब एक पूरा भूभाग जुड़ा होगा हो, तो वो भूभाग टूटके अलग हो गय So they get disconnected, they're like a zombie, zombie क्या होता है, अपने Hollywood के film में देखा होगा, जैसे हम doomed eyes भी कहते हैं, यह ऐसी eyes है, जो इसके आसपास, shelf के आसपास बर्फ तो है, लेकिन यह जुड़ा हुआ नहीं है अपने parent body से, जहां से main जो बर्फ का source था, वो आता हो, जहां से यह sustain कर पाए अपने आपक लेकिन अगर ग्लेशे टूटके अलग हो गया, एक बड़ा हिस्सा टूटके अलग होगा, तो उसके साथ आसपास ice तो होगी, पर वो parent body के साथ नहीं होगा, तो उतनी ज़दा ice जमा नहीं हो पाएगी, वो इतना strong नहीं हो पाएगा, इस वज़े से कहते है zombie ice, और कहा जा र बड़ात्री लेकिन ये, तो कुछ जाद ही अभी तक बड़ात्री को बता रहे है, अगेन I am saying this study is not, you know, UPSTSC studies पर question generally कम पूछते हैं, पर zombie ice क्या है, या फिर dead ice, या आप doomed ice किसे कहते हैं, ये समझना जादा important है आपके लिए, तो आज के इस session में बस इतना ही, thank you very much.